दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel the honest में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे भारत के सभी डिफेंस मिनिस्टरों की लिस्ट के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कितने अभी तक इंडिया में डिफेंस मिनिस्टर बने हैं और उनकी पॉलिटिकल पार्टी कौन सी है और उनका टेन्योर कब से कब तक रहा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को जल्दी ही शुरू करते हैं। तो नंबर वन पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के, ये थे Baldev Singh जी। दोस्तों इनका टेन्योर था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर तेरह मई उन्नीस सौ बावन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. Number दो पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के, ये थे N Gopalaswami Ayyangar. दोस्तों इनका टेन्योर था तेरह मई उन्नीस सौ बावन से लेकर दस फरवरी उन्नीस सौ तिरेपन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. Number तीन पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Jawaharlal Nehru. दोस्तों इनका टेन्योर था दस फरवरी उन्नीस सौ तिरेपन से लेकर दस जनवरी उन्नीस सौ पचपन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. Number चार पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Kailash Nath Katju. दोस्तों इनका टेन्योर था दस जनवरी उन्नीस सौ पचपन से लेकर तीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. दोस्तों इसके बाद Jawaharlal Nehru जी दूसरी बार भारत के एक बार फिर से डिफेंस मिनिस्टर बने और इस बार इनका टेन्योर था तीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर पांच पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के, ये थे V K Krishna Menon. दोस्तों इनका टेन्योर था सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो इसके बाद ही एक बार फिर से तीसरी बार Jawaharlal Nehru ji defence minister बने भारत के और इस बार इनका टेन्योर था इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ से लेकर चौदह नवंबर उन्नीस सौ बासठ तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर छह पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के, ये थे Yashwantrao Chavan. दोस्तों इनका टेन्योर था चौदह नवंबर उन्नीस सौ बासठ से लेकर तीस नवंबर उन्नीस सौ छियासठ तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर सात पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के, ये थे Swaran Singh. दोस्तों इनका टेन्योर था तीस नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से लेकर सत्ताईस जून उन्नीस सौ सत्तर तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर आठ पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के, ये थे Jagjivan Ram. दोस्तों इनका टेन्योर था सत्ताईस जून उन्नीस सौ सत्तर से लेकर दस अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. दोस्तों इसके बाद Swaran Singh जी एक बार फिर से दूसरी बार भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने और इस बार इनका टेन्योर था दस अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर एक दिसंबर उन्नीस सौ पचपन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर नौ पर जो डिफेंस मिनिस्टर बनी थी भारत की, ये थी Indira Gandhi जी। दोस्तों इनका टेन्योर था एक दिसंबर उन्नीस सौ पचपन से लेकर बीस दिसंबर उन्नीस सौ पचपन तक तो और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर दस पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के, ये थे Bansi Lal. दोस्तों इनका टेन्योर था बीस दिसंबर उन्नीस सौ पचपन से लेकर चौबीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो इसके बाद Jagjivan Ram जी एक बार फिर से भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने और इस बार इनका टेन्योर था चौबीस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी जनता पार्टी। तो नंबर ग्यारह पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के, ये थे Chidambaram Subramaniam. दोस्तों इनका टेन्योर था अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी से लेकर चौदह जनवरी उन्नीस सौ अस्सी तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C U. दोस्तों इसके बाद Indira Gandhi जी एक बार फिर से भारत की डिफेंस मिनिस्टर बनी और इस बार इनका टेन्योर था चौदह जनवरी उन्नीस सौ अस्सी से लेकर पंद्रह जनवरी नाइनटीन एटी टू तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर ट्वेल्व पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Ramaswamy Venkataraman. दोस्तों इनका टेन्योर था फिफ्टीन जनवरी नाइनटीन एटी टू से लेके दो अगस्त नाइनटीन एटी फोर तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर थर्टीन पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के ये थे Shakara Rao Chavan. दोस्तों इनका टेन्योर था दो अगस्त नाइनटीन एटी फोर से लेकर थर्टी वन दिसंबर नाइनटीन एटी फोर तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर फोर्टीन पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे पी वी नरसिम्हा राव। दोस्तों इनका टेन्योर था एक जनवरी नाइनटीन एटी फाइव से लेके ट्वेंटी फाइव सितंबर नाइनटीन एटी फाइव तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर फिफ्टीन पर जो डिफेंस मिनिस्टर बने थे भारत के ये थे Rajiv Gandhi जी। दोस्तों इनका टेन्योर था ट्वेंटी फाइव सितंबर नाइनटीन एटी फाइव से लेकर ट्वेंटी फोर जनवरी नाइनटीन एटी सेवन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. Number sixteen पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Vishwanath Pratap Singh. दोस्तों इनका टेन्योर था ट्वेंटी फोर जनवरी नाइनटीन एटी सेवन से लेकर ट्वेल्व अप्रैल नाइनटीन एटी सेवन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर सेवनटीन पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे के सी Pant. दोस्तों इनका टेन्योर था थर्टीन अप्रैल नाइनटीन एटी सेवन से लेके एक दिसंबर नाइनटीन एटी नाइन तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो इसके बाद Vishwanath Pratap Singh जी दूसरी बार भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने और इस बार इनका टेन्योर था दो दिसंबर नाइनटीन एटी नाइन से लेके टेन नवंबर नाइनटीन नाइंटी तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी जनता दल। तो नंबर अठारह पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Chandra Shekhar. दोस्तों इनका टेन्योर था टेन नवंबर नाइनटीन नाइंटी से लेके ट्वेंटी वन जून नाइनटीन एटी वन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी समाजवादी जनता पार्टी राष्ट्रीय। तो इसके बाद पी वी नरसिम्हा राव जी दूसरी बार भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने और इस बार इनका टेन्योर था इक्कीस जून नाइनटीन नाइंटी वन से लेकर छब्बीस जून नाइनटीन नाइंटी वन तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर नाइनटीन पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Sharad Pawar. दोस्तों इनका टेन्योर था छब्बीस जून नाइनटीन नाइंटी वन से लेके सिक्स मार्च नाइनटीन नाइंटी थ्री तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो दोस्तों इसके बाद पी वी नरसिम्हा राव जी तीसरी बार भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने और इस बार इनका टेन्योर था छह मार्च नाइनटीन नाइंटी थ्री से लेकर सोलह मई नाइनटीन नाइंटी सिक्स तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर ट्वेंटी पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Pramod Mahajan. दोस्तों इनका टेन्योर था सोलह मई नाइनटीन नाइंटी सिक्स से लेकर एक जून नाइनटीन नाइंटी सिक्स तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी बी जे पी। तो नंबर ट्वेंटी वन पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Mulayam Singh Yadav. दोस्तों इनका टेन्योर था एक जून नाइनटीन नाइंटी सिक्स से लेकर नाइनटीन मार्च नाइनटीन नाइंटी एट तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी समाजवादी पार्टी। तो नंबर ट्वेंटी टू पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे George Fernandes. दोस्तों इनका टेन्योर था नाइनटीन मार्च नाइनटीन एटी एट से लेकर सोलह मार्च दो हज़ार एक तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी समता पार्टी। तो नंबर ट्वेंटी थ्री पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Jaswant Singh. दोस्तों इनका टेन्योर था सोलह मार्च दो हज़ार एक से लेकर इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार एक तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी भारतीय जनता पार्टी। दोस्तों इसके बाद George Fernandes जी दूसरी बार भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने और इस बार इनका टेन्योर था इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार एक से लेकर बाईस मई दो हज़ार चार तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी जनता दल यूनाइटेड। तो नंबर चौबीस पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Pranab Mukherjee. दोस्तों इनका टर्म था बाईस मई दो हज़ार चार से लेकर छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार छह तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर पच्चीस पे जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे ए के एंटोनी। दोस्तों इनका टर्नओवर था छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार छह से लेके छब्बीस मई दो हज़ार चौदह तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी I N C. तो नंबर छब्बीस पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Arun Jaitley. दोस्तों इनका टर्नओवर था छब्बीस मई दो हज़ार चौदह से लेके नौ नवंबर दो हज़ार चौदह तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी बी जे पी। तो नंबर सत्ताईस पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Manohar Parrikar. दोस्तों इनका टेन्योर था नौ नवंबर दो हज़ार चौदह से लेकर तेरह मार्च दो हज़ार सत्रह तक और उनकी पॉलिटिकल पार्टी थी बी जे पी। दोस्तों इसके बाद Arun Jaitley जी दूसरी बार भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने और इस बार इनका टेन्योर था तेरह मार्च दो हज़ार सत्रह से लेकर तीन सितंबर दो हज़ार सत्रह तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी बी जे पी। तो नंबर अट्ठाईस पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Nirmala Sitaraman. दोस्तों इनका टेन्योर था तीन सितंबर दो हज़ार सत्रह से लेकर तीस मई दो हज़ार उन्नीस तक और इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी बी जे पी। तो नंबर उनतीस पर जो भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे ये थे Rajnath Singh और दोस्तों ये तीस मई दो हज़ार उन्नीस को भारत के डिफेंस मिनिस्टर बने थे और ये अभी तक प्रेजेंट में भारत के डिफेंस मिनिस्टर ही हैं और इनकी पॉलिटिकल पार्टी है बी जे पी। तो दोस्तों ये थी भारत की डिफेंस मिनिस्टर की पूरी की पूरी लिस्ट, उनका टेन्योर, उनकी पॉलिटिकल पार्टी के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और साथ साथ ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और दोस्तों हमें कमेंट करके ये भी बताएं कि आने वाले इलेक्शन में कौन सी पार्टी जीतेगी और कौन सी पार्टी का डिफेंस मिनिस्टर आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों ये थी हमारी वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद और बहुत ही जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।